आज का जो चैप्टर है दुख का अधिकार इस चैप्टर के आज हम one-liners questions कर रहे हैं तो इसमें पहला हमारा question है लेखक किसकी रोने का कारण नहीं जान सका तो लेखक बुढ़िया माई की रोने का कारण नहीं जान सका यहाँ पर सही जवाब है वह सही है उसके बाद कुशिन आता है बुढिया के दुख को देखकर लेखा को किसकी याद आई तो यहाँ पर बुढिया के दुख को देखकर के लेखा को एक संभरात महिला की याद आई समाज में मनुश्यों का अथिकार और उसका दर्जा कैसे सुनिश्चित होता है समाज में हम पोशाक से लोगों की पहचान करते हैं कि किस प्रकार के वस्तर किसने पहने हैं किसी डेस पहने हैं तो उसका दर्जा जो है मनुश्य का उसकी पोशाक से माना जाता है प्रश्न आता है खर्वु ये पेचने वारी बुढिया के बेटी का क्या नाम था तो उसका नाम था भागवाना फिर प्रश्न आता है पूत्र की मिरत्यों के अगले दिन किसे पाजार में आना पड़ा तो बुढिया माई को सब्सक्राइब वह हुई थी तो बढ़ा ही यहाँ पर जो स्थेती है बुढिया माई की वो बहुत बुरी है तो यहाँ पर पुत्र की मृत्यू के अगले दिन उन्हें बाजार में आना पड़ता है प्रेशन है बुढिया को पुत्र की मृत्यू के अगले ही दिन बाजार क्यों आना पड़ा खर्बूजे बेचने के लिए आई थी तो option A जो है यहाँ पर सही जवाब है प्रेशन है कहानी में किस के मरने पर तेरे दिन का सूर तक कहा गया है कहानी में बच्चे के मरने पर तेरे दिन का सूर तक कहा गया है बुडिया के बच्चे की मृत्यों कैसे हुई थी यहां पर सापके काटने से उनके बेटे की मृत्यू हो गए थी फिर प्रिशना आता है कि कहानी में लोगों ने किसे पत्थर दिल कहा है यहां पर गुडिया को पत्थर दिल कहा गया है कपड़े में मुझ चिपाए सीर को घुटनों पर रख करके कौन रो रहा था यहां पर सही जवाब है बुडिया माई तो ऑप्शन भी जो है वह सही है प्रिशना आता है किसकी मृत्यू के पस्चाथ बुडिया के परिवार का पालन पोशन करने वाला कोई भी नहीं था भगवाना की मृत्य हुई थी उनके पुत्र की तो उनके घर में कोई बचान नहीं था प्रिशनाता है बाजार में लोग बुढिया को किस दृष्टी से देख रहे थे नफरत की दृष्टी से उन्हें देखा जा रहा था प्रिशनाता है सांप की कटने पर बुढिया किसको बुला करके लाई थी तो ओजह को वह बुला कर लाई थी प्रिशनाता है किसकी दुख को देखकर लेखक को संभरात महिला की याद आ गई थी बुढ़िया के दुख को देख करके लेखक को संभरात महिला की याद आ गई थी लेखक के अनुसार किसे दुख मनाने का अधिकार नहीं है लेखक के अनुसार गरीबों को दुख मनाने का कोई अधिकार नहीं है क्योंकि बुडिया माई की मजबूरी यहां पर आपसपरश देख रहे हैं हो कि उसे बेटे के मृत्यू के अगले ही दिन खरबुजे बेचने के लिए बाजार में आना पड़ता है प्रिशन है बुडिया बाजार में क्या बेचने कई थी तो यहां पर सही जवाब है खरबुजे बेचने के लिए गई थी उसके बाद प्रिशन आता है बुडिया का हाल पूछने में लेखक को किसकी कारण परिशानी थी पोशाक के कारण उसे परिशानी हो रही थी उसका हाल जानने में प्रिश्न आता है कि लेखक के अनुसार बुडिया को कोई क्यों उधार नहीं देता था क्योंकि उनके बेटे की मृत्यों हो गई थी इसलिए उसे कोई भी उधार नहीं देता था लोगों के निसार पुडिया को कितने दिन सूतक में रहना चाहिए था तो उन्हें जो है तेरे दिन के लिए सूतक में रहना चाहिए था यहीं कि घर के भीतरी रहना चाहिए था लेकिन उन्हें ऐसा नहीं किया था उसके बाद कुशिन आ जाता है कि सापके काटने के कारण लड़की का शरीर कैसा हो गया था तो सापके काटने के कारण लड़की का शरीर जो है वो काला हो गया था यह हमारी कुशिन्स हैं और अगर अगर अपने चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लेना और साथ ही बेल बटन भी प्रेस करना ताकि सारे नोटिफिकेशन्स मिल जाएं सभी जितने भी चैप्टर्स बनाए जाते हैं आप भी के लिए बनाए जाते हैं थाइंक यू फॉर वॉच्छिंग झाल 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 जाते हैं झाल झाल